बाबा साहब डॉक्टर अम्बेटकर के नमक हराम या जो कोई संगठन, कोई आयोजग, कोई सेमिनार, कोई अधिवेशन हैं उसके जो आयोजग हैं उनके नमक हलाल ये दोनों बातें नमक हराम और नमक हलाल की मैं इसनी बोल रहा हूँ क्योंकि एक बहुत बड़े विद्वान ने मुझे फोन किया, एक मैंने वीडियो बनाया था डॉक्टर घंटा, सायद वो घंटी कहीं उनकी बज गई, वो कहना तो मुझसे बहुत कुछ चारे थे, उनकी बलाते नहीं है क्या, अधिवेशन में या जो सेमिनार हैं, जो बड़े-बड़े काईकर्म लगते हैं, जो भारत के SC, STO, BC या जो मूल निवासी लोग हैं, उनके इतनी बड़े-बड़े मंचे लगती हैं, आप कहीं दिखाई नहीं दिखाई नहीं दिखाई देता, दरसल वो मुझे थोड़ा सा ला जाना चारे थे, थोड़ा सा ये दिखाना चारे थे, कि देखो आपका वीडियो बेसक लोग सुनते हैं, हजारों की तादात में, मगर आपको कोई भी अधिवेशन में, सेमिनार में बुलाता नहीं है, आप इस बात को समझो कि आपकी कहीं कोई बाहर वैलू नहीं है, तो मैंने जो वो डॉक्टर साब थे, जो बहुत बड़े विद्वान थे, मैंने उनको कुछ नहीं कहा, क्योंकि मेरी इकादत है, कि मैं किसी को डायक्ट हट नहीं करता, मगर इंडायक्ट मैं छोड़ता भी नहीं, क्योंकि वीडियो बनाता हूँ, तो सबको इसका ग्यान होना चाहिए, कि उन्होंने जो कहा है, उसका जवाब क्या है, क्योंकि जवाब नहीं देंगे, तो ऐसा लगेगा, कि सायदर जो डॉक्टर घंटा है, जो वीडियो बनाया है, वो ठीक नहीं है, क्योंकि बहुत चला है वो वीडियो, आप उसको एक जरूर देखिए तरसल मुझे बहुत सारी लोग उन्हें बुलाया और अपसे नहीं 20-25 साल परेल से मुझे बलाये हुए हैं कोई भी अदीवेशन भारत में और कोई भी संग्ठन ऐसा नहीं है जहां मैंने काम ना किया हूँ चैमने, सालवर, चाहिए वो धम का हैं चैदलबल, सेना, संग्ठन, धमिक, सरकारी करमचारियों का या कैसा भी रहा है अगर वो बहुजनों का रहा है मेरा सभी में आना जाना रहा है मेरे साथ दिक्त यह है कि जब मैं माइक पे पहुंसता हूँ तो मैं बावा साथ का नमक हलाल हो जाता हूँ मैं भगवान बुद्ध का नमक हलाल हो जाता हूँ जब तक मैं कुर्सी पे बैठा रह रहता हूँ तब तक तो ठीक है अगर आपने मुझे माइक दे दिया तो माइक के बाद में फिर मैं आयो जग का नमक हलाल नहीं रहता हूँ मैं आये जुको का नमक हराम हो जाता हूँ और बाबा साब का मैं नमक हराम नहीं रहता है। किस आदमी को बला लिया और ये क्या बोल ला है क्योंकि अगर मैं बावा साब का नमक हलाल हूँ तो मैं बावा साब की बात करूँगा जब मैं बावा साब की बात करता हूँ बुद्ध की बात करता हूँ समनाटासु की बात करता हूँ जोतिवा फुले, समराटा सोग या भगवान बुद्ध के नमक हरामी में जाती है, उनके वुरुद जाती है तो मेरा जो जमीर है, जो मेरा अंदर स्कॉंशियसनेस है वो ये कहती है कि तुझे कोई बुलाए या ना बुलाए अगर तुझे मौका मिलाए तो बात वही कह रही है जो बाबा साब, जो भगवान बुद्ध, जो समराटा सोग और जो जोतिवा फुले जैसे महापुर्सों के लिए नमक हलाली है, नमक हरामी मिली है तो होता क्या है, होता यह है कि जब वो बलाते हैं तो नाम डालते हैं तो नाम डालने का उनका मकसद यह है कि वो ये दिखाते हैं कि देखो इतने सारे लोग हमको मान है, हमारे काईकरम में आ रहे हैं तो हमारी वैलू बढ़ी है वो basically अपनी value बढ़ाने के लिए जो ये बुद्धी जीवी या आधे बुद्धी जीवी या गणमान ने या विद्वान या डिग्री होल्डर या पूंच वाले या आगे कुछ लगा हुआ है वो ऐसे नाम को ढूंटे हैं और उनका photo नाम छाटके और उनको बुलाते हैं हम इटलेक्शल हैं हम जानकार हैं हम ग्याता हैं और हमारा थोड़ा सा जो धंब है फोड़ा सान्त हो जाए तो जब वो आयोजक जब अपने विद्वानों को रखता है राइट और लेफ्ट, हाला कि विद्वानों की कोई वकात नहीं समझता हूँ, और उसका एक चेला चंटारा सा या उसके जैसा दूसरा, जो उसका बहुरसेगा होता है, वो दूसरा हमारी पढ़के संचलन करता है, वो भी एंट की मारे पैं अनकी मजबूरी है कि वो आयजोको को आरीफ करें, अब वो आयजोको की तारीफ बड़ी सिद्ध से करते हैं, क्योंकि जो जितनी ज़्यादा आयजोक की तारीफ करेगा, कायकरम की तारीफ करेगा, उसकी दुबारा बलाने की दुबारा आने की गारंटी उतनी ज़्यादा तो वो इस बात को नहीं कहते कि बावा साब की अडलोजी क्या है भवान-बुद्ध की अडलोजी क्या है या जोतिवा फुले का चाहते थे या समनाथा सोक ने क्या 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 ने कहा meget इस सबने कोई लियनादर नहीं है तो ये देखते हैं कि आयोजग हम से नाराज हुआ और हमें तालियां कितनी पिटी बस वो उतनाई भाशार उतनी बात रखते हैं वो कभी आयोजग को ये नहीं कहते कि अरे आयोजग तू भावा साब की बात करता है तू समराटा सुक की बात करता है तू भगवान बुद्ध की बात करता है तो जो तेवाफ लेगी बात करता है कब कहा इन महापुरसों ने कि तू अलग-अलग संख्ठन बना कर खेल कब कहा इन महापुरसों ने कि तू जो ये व्यक्तिकत संख्ठन चला रहा है इस व्यक्तिकत संख्ठन को बना कब इन्हों नों ये तुझे सATHाइा के तेरा जो संटा चलाने का तरीका है ये संख्थन कराथी कर देगा कब तुझे ये कहा कि तु लोगों को इखटे करना और तु ख़ुद इखटे मत होना कब तुझे ये कहा इन महापृरस होना है तुम ने कोई अपनी कारेकार्णी या नीती क्यों नहीं बनाई आस्ता, और क्यों नहीं लोगों को बताई, और तुम इतने सालों से काम कर रहे हो, तो अब तक तुम आछीफ्मेंट क्यों संबुनेता बनके चले आए अरे तुम जो और्गिनाजर हो तुम काम क्या करते हो तुमारा रोजी रोटी का साधन क्या है तुम क्या परजी भी हो जो लोगों के पैसे के उपर अपना घर चलाओगे ये सवाल कोई पूछता नहीं क्योंकि ये सवाल पूछेगा तो अगले बार तो वो जो आधा बुद्धी जीवी है या घंटा है या जिनको वो दाइवाय सजा के रखता है उनको तो बाइकाट कर देगा बलाया गरे जिन्वी में कभी भी हो चार लोगों सोर कहते हैं अपने जो संग्ठन वाले भाई हैं जो जैसे संग्ठन चला रहे हैं इसको मत बलाना ये बड़ा वत्तमिज आदमी है इसको बलाते हैं ये तो हमारी कभर खोता है तो ऐसे व्यक्ति को कौन बलाना पसंद करेगा मेरा सभाव ऐसा ही है जब मुझे कोई बलाता है तो मैं बल्लकुल फैर टेल बात करता हूँ कहे वार मुझे बलाया मैंने मन से कहा तो मंच के जो पीछे लोग होते हैं आज़ोग होते हैं वो कहते हैं जी ने ये ये नहीं है वो क्या करते हैं जब मंच पे भाषण बोलते हैं तो आगे तालिया परकती है फिर वो आयज़ोग को देखते हैं आयज़ोग कहता है बहुत बढ़ी है एक हम उठा उठा के काईगा बहुत बढ़ी है थामसा बहुत लला जवाब उसके बाद वो वहाँ से ऐसे भाषण देखे जब तालिया परकती है तो ऐसे आता है जूनता हुआ और जैसे क्या वो दो सांड आता है या हाती आता है उसके बाद में सबसे हाथ मलाएगा मंच पे और सबके हाथ को दबादबा के देखेगा के कौन कितनी सावाशी दे रहा है और सब बड़ा ठोपके सावाशी देते हैं क्योंकि उनको भी सावाशी चाहिए अभी वो बोल के आएंगे तो वो भी ऐसे अमुठा करेंगे और फिर वो भी हाथ मलाएगे कहेंगे बहुत गजवाब का बोले लाजवाब इस गजवाब के बोलने से इस लाजवाब बोलने से करांती नहीं हो रही है सब्तर साल से सब गजवाब का बोलने है सब लाजवाब बोलने हैं अगर सब अलग अलग बोलने है सब ऐसे अमुठा दिखा रहे हैं सब ऐसे पीट थप तपा रहे हैं हो कुछ नहीं रहा कहीं भी सब संटनल अलग है जो बीच में बैठके वो कुपपा जो बीच में बैठा रहता है जो अपने आपको ये कहता है कि मैं पूरे का राइट वाले का भी मालिक हूँ और लेफ्ट वाले का मालिक हूँ और जो उसका एजेंट बीच में जो संचलन करता रहता है वो सब कुछता रहता है बीच में ठीक चला जा ठीक चला ना कायक में बहुत बढ़िया रहा बहुत सफल रहा देखो ये वक्ता है ये वक्ता है और उने ये कहा ये कहा ये कहा और उसके बावा साब के नमक हराम हो या बावा साब के नमक हलाल हो तुम कर क्या रहे हो बावा साब ने तब कहा अलग-अलग संग्ठर बना के इन बुद्धी जीवियों को बला के तुम इनका जलूस निकालना इनसे पूछना अरे इन बुद्धी जीवियों को एक मंच पर एक साथ क्यों नहीं बलाते हो तुम एक प्लेटफार्म क्यों नहीं बनाते हो तुम अलग-अलग अपना नाम चमकाने के लिए जो आया जो खोगा उसका तो फोटो बहुत बढ़ा होगा नाम बहुत बढ़ा होगा और जो वो ब रखता है कि ये बुद्धी जी भी बड़े काम के हैं तो इनसे इलगा तक पर्मनेंट काम लो ना इनका एक दिन भाशल करा दिया फिर अगल साल नमबर आएगा अभी जनवरी में अभी दिसम्बर में बुकिंग होई ना तो अगले साल दिसम्बर में फिर सौटेज होगी तब उनके नमा खलाल बनोगे अपने आपको देखो जरा सोचो जरा क्या हलत हो गही है जो भावा साब लेकर आये थे जो जितिपा फुले लेकर आये थे जो भगवान उत्त लेकर आये थे खंड़ खंड़ टुकड़े टुकड़े जो सम्मिधान में जो सुभजाती खंड़ खंड़ टुकड़े टुकड़े तुम कर क्या रहे हो सिर्फ बीच में बने हुए हो बावा साब के नमक हरा लोगा या बावा साब के नमक हराम हो सोचो जरा इसलिए मैंने उनको जवाब ने दिया कि बुरा लग जाएगा उनको पहुच ज़़ा क्योंकि फिर मैं एक तरह से इंडियरेक्ट और डायेक्ट जवाब देता हूं तो वो समझ में आता है और सबीलोग इसको मानते हैं जानते हैं देखते हैं और समझते हैं situation है क्या बेसी कली मुझे खुष किसको करना है आयोज़ग को खुष करना है या बावा साब की जो आइडिलोजी विचार है उसको खुष करना है अगर तुम बावा साब की अनुयाई हो बावा साब की तुम नमक हलाल हो तो एक खट्टे क्यों नहीं होते और अगर तुम नमक हराम हो तो तुमारी मंच पर जाकर तुमारी तराइफ करके मैं सपाप में भागी बनूगा क्यों इससे बड़िया मैं अपनी बात कहूंगा वो ज़्यादा अच्छा है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप YouTube पे चला सकते है, अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संखन शरनं गचाने उतं शरनं गचाने संखन शरनं गचाने संखन शरनं गचाने